उफ ये बाहर का नजारा जो कि मेरी आखों को बहुत थंडग दे रहा है मुझे शाम का जो नजारा है ना वो देखने में बड़ा ही अच्छा लगता है पर अगर मैं ठकी हुई हूँ तो कुझे कोई भी नजारा दिखा दो ठकान नहीं खतम होती है अक्सर हम औरते क्या करती है थोड़ा सा exercise कर लेती है थोड़ा सा काम कर लेती है थोड़ा सा चल फिर लेती है तो complete करना चलू करते है यार ठकान हो गई बस अभी नहीं यार मेरे पैरों में दुख रहा है यार मेरे से नहीं हो रहा है ये सारी चीज़े हमारे मूँ में आने लगती है and ये होता है मतलब मैं जो बात कह रही हूँ ये बात कही न कही सच है ऐसा होता है मैं तो हमेशा ही ये सारी चीज़ बोलती रहती हूँ पर कई बार मैंने और भी औरतों की मूँ से ये सारी चीज़े सुनी है बट रिसेंटली मैंने नियो बैलेंस रिंग के बारे में सुना ये मुझे एक यूनीक सा प्रोड़क्ट लगा ये मुझे एमिजॉन पर मिला है और बहुत ज़्यादा महेंगा नहीं अफॉर्डेबल है हम सब के बजेट में है और एक बार अच्छी हेल्थ के लिए अच्छी चीज़ों के लिए अगर इन्वेस्टमेंट करने की बारी आए ना तो मुझे नहीं लगता है कि हमें पैसों की तरफ देखना चाहिए वैसे ये काफी सस्ता है जितने में आप अपनी फैमिली का पिज़ा लेते हो उससे भी कम में है ये तो ये क्या करता है आपको ठकान से बहुत दूर रखता है आपके जो बॉडी का पोश्चर है उसे इंप्रूफ करता है और ये एक्सेसाइस करते समय भी आपको अच्छे इफेक्ट देता है तो ये है क्या? चली मैं बताती हूँ तो ये है नियो बालेंस रिंग इस तरह से ये जो डिबा है आपको दिख रहा है और ये देखिए ये इस तरह से दिखता है इसे आपको अपने पैरों में पहनना है दो पैरों के लिए दो है ये ये काफी मतलब सॉफ्ट है इसका मटेरियल काफी अच्छा है और साथी साथी काफी ज़्यादा कमफर्टेबल है ऐसा नहीं है कि पैरों को चूबेगा वगेरे बिलकुल नहीं काफी कमफर्टेबल है अभी आपको इसे पहनना कैसे है इसे कब पहनना है इसे एक्जाक्ली होगा क्या और ये पहनने से ऐसा क्या डिफरेंस आप अपने बॉड़ी में देख पाएंगे और सची में क्या ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है इन सारे चीजों पर मैं आज बात करने वाली हूँ तो तयार हो जाएए नियो बैलेंस रिंग के बारे में और जानने के लिए तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बता दू कि इसके क्या क्या फाइदे है पहनने के सबसे पहले ये आपको रिलीफ देगा पैरों के ठकान से तो कई बार आपको पता है कि हमारे जो पैर है दिन भर में बहुत सारी अक्टिविटीज करते है कीचन में कई घंटे खड़े रहते है या फिर अगर हमारे बाडी का वेट जादा है तो भी हमारे पैर उन्हें संभालते है और इन सारी चीजों में पैर ठक जाते है और ठकान की वज़े से हम भी बहुत ज़्यादा खुश फिल नहीं करते तो जब आप इसे पहनना चालू करते है ना तो सबसे पहले ये आपके बाडी के वेट को इवनले डिस्टिब्यूट करता है आपके बाडी में और फिर आपके पैरों पर जो भी ठकान आती है ना वो रुप जाती है और आपको काफी ज़्यादा रिलिफ मिलता है साथी साथ ये हमारे बाडी के पोस्चर को भी करेक करता है कभी कभी आप सभी को पता है कि बाडी के वज़न की वज़े से या बाडी में किसी कम जादे प्रॉब्लम की वज़े से हमारे जो बाडी का पोस्चर है वो सही नहीं रहता पर आप इसे जब पहनना चालू करेंग तो यह body का जो unbalance posture है उसे ठीक करके body को maintain करके आपको right posture देगा साथी साथ इसका एक बहुत ही अच्छा फाइदा मैं आपको बता दू कि अगर exercise करते हुए या walking करते हुए अगर आप इसे पहनते हैं तो इसके जो results है मतलब exercise और walking के जो results है वो आपके body पर आपको highly दिखने को मिलेंगे जी हाँ आपने एकदम सही सुना है क्योंकि ये help करता है आपके exercise के जो भी results है उसे आपके body पर लाने के तो ये बहुत ही effective है अगर आप exercise करते समय से पहनते है पर याद रखिए अगर आप बहुत ही ज़्यादा यानि बहुत वाला ऐसा exercise करते है जो कि heavy exercise माना जाता है तब इसे ना पहने तो सबसे बहले मैं आपको बता दू इसे आपको use कैसे करना है इसे use करना काफी असान है इसका जो ये सबसे बड़ा circle दिख रहा है इसे आपको big toy में यानि पैरों के अंगुठे में डाल देना है और ये जो सबसे छोटा circle दिख रहा है इसे pinky toy में यानि सबसे छोटे वाले हमारे उंगली में इसे डाल देना है इसका जो material है यह safe है बहुत ज़्यादा comfortable है इसे पहनने के बाद आपको लगेगा भी नहीं कि अपने पैरों में कुछ ऐसा पहना है 99.9% यह germs जो है कील करता है हमारे पैरों के और पैरों को एकदम fresh रखता है इसे साफ करना भी बहुत असान है जब भी आपको लगे कि यह गंदा दीख रहा है या बहुत दिनों से आपने पहना हुआ है तो बस आपको गुन-गुने पानी से इसे धो देना है और naturally इसे dry होने लेना है सबसे पहले जब आप इसे use करेंगे न आपको सिर्फ 30 मिनिट के लिए इसे use करना है पहले ही दिन आपको इसके जो effects है वो feel होंगे दीरे दीरे आपको इसे 30 मिनिट से 2 hours में convert कर देना है इसे इस्तिमाल करने का जो पहला हफता होगा हो सकता है कि आपके पैरों में आपको हल्कासा pain feel हो वो इसी लिए क्योंकि ये आपके जो toy होते है उन्हें stimulate करता है और दीरे दीरे ये आपको काफी healthy बना देता है जिससे आपका confidence level boost होता है और फिर आपको ये परिशानी नहीं होती hygienic purpose के कारण आपको इसे properly धोना है क्योंकि अगर आप इसका hygien maintain करेंगे तो ये आपके लिए अच्छी बात है जो product है ये medical device नहीं है बट ये आप पहन कर इसके काफी अच्छे जो uses और storage है अपने body के लिए करवा सकते है अगर आप बहुत ज़्यादा excessive exercise या heavy exercise कर रहे है तो इसे मत पहनिए या फिर इसे दो घंटे से ज़्यादा दिन में मत पहनिए अगर आप ज़्यादा पहनेंगे तो हो सकता है कि आपको कोई side effects दिखे पर आपको जितना बोला है उतना ही अगर आप पहनेंगे तो आपको इसके काफी ज़्यादा फाइदे होंगे तो कैसा लगा आपको Neobalance Ring के बारे में जान कर मुझे आपको इसके बारे में बता कर बहुत अच्छा लगा है क्योंकि मुझे पता है कि इसके जो फाइदे है जब आपको मिलेंगे न तो आपकी दिल से मेरे लिए एक थांक्यू निकलने वाली है क्योंकि मैं इसे कुछ दिनों से पहन रही हूँ और मैंने सची में इसके रिजल्ट्स काफी अच्छे देखे है बस मैंने स्टार्टिंग में इसे 30 मिरिट पहना था और अब मैं इसे 2 घंटे पहनती हूँ और मैं आपको बोल दूँ कि पैरों में थकान तो होती नहीं और थकान नहीं होने की वज़ों से मेरे बॉड़ी इतना ज्वादा फ्रेश पील करती है कि मज़ा आ जाता है पहने में नॉमली मैं कीचन में खड़ी रहती हूँ न तो भी इसे पहन लेती हूँ और उतना भी काफी हो जाता है मेरे पैरों के लिए मेरे पूरे बॉड़ी के लिए तो मुझे ऐसे लगता है कि कभी-कभी हम लोग बहुत सारे पैसे हमारे कॉस्मेटिक पर कपड़ों पर खानों पर स्पेंट करते हैं तो यह काफी सस्ता है जी हा जितने में आपकी एक कुड़ती आती है न उतने का ही यह है तो एक बार आप चेक करें नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसकी पॉच्छेस लिंक मिल जाएगी चेक जरूर करें और अपने लिए भी और प्लेस जर पूच्या है तो अगर आपको इस प्रोड Sakya बारे में जानकर अच्छा लगाया तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए जरूर की लिए आपको खुशी हुई यह आपको कप्रोड़क को सब्सक्षाएन से तो नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे पका पूछिएगा तो चलिए फिर description box में as usual आपके लिंक तयार है आप जाकर एक बार अपनी तरफ से चेक कर सकते हैं तो चलिए फिर मिलती हूँ अगले वीडियो के साथ अपने के लिए बाई बाई